बीमारी से ग्रस्त लोगों को उभारती हुई सांसों को बचाने में केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर द्वारा उपलब्ध करवाया जा रहा ऑक्सीजन बैंक एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाला है। ये ऑक्सीजन बैंक एक, दो या 200 से नहीं बल्कि पूरे 700 बेड के लिए पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन सप्लाई सुनिश्चित करेगा। HAMIRPUR में भाजपा जिला मीडिया प्रभारी अंकुश दत्त शर्मा ने ये बात कही। उन्होंने ऑक्सीजन बैंक की सुविधा उपलब्ध करवाने जा रहे केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर का HAMIRPUR जिला भाजपा की ओर से आभार भी व्यक्त किया। जिला मीडिया प्रभारी अंकुश दत्त शर्मा ने कहा कि स्वास्थ्य के क्षेत्र में बेहतर सुविधाएँ उपलब्ध करवाने की दृष्टि से दूरदर्शी सोच रखने वाले केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने कुछ वर्ष पूर्व ही सांसद मोबाइल सेवा योजना का भी शुभारंभ किया था, जिससे कोरोना से पहले भी और कोरोना के दौरान भी लोगों ने काफी लाभ उठाया है। उन्होंने कहा कि केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री की दूरदर्शी सोच के ही चलते HAMIRPUR में स्वास्थ्य विभाग की आवश्यकताओं को पूरा किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि अनुराग सिंह ठाकुर ने oxygen cylinder, oxygen mask, oxygen regulator और ऑक्सीजन प्लांट जिला में उपलब्ध करवाया है। ऑक्सीजन प्लांट जल्द ही जरूरतमंद रोगियों को ऑक्सीजन की सप्लाई देना भी शुरू कर देगा। इसके लिए उन्होंने HAMIRPUR की जनता और भाजपा जिला की ओर से केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री का आभार व्यक्त किया।
बीमारीग्रस्त लोगों की उखड़ती हुई सांसों को थामने में केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर द्वारा बनाया जा रहा ऑक्सीजन बैंक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। यह ऑक्सीजन बैंक एक दो या सौ दो सौ नहीं बल्कि पूरे 700 बेड को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन सप्लाई सुनिश्चित करने में सक्षम होगा। अपने व्यक्तिगत प्रयासों से ऑक्सीजन बैंक की उपलब्धता करवाने जा रहे केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री का HAMIRPUR की जनता की तरफ से एवं जिला भाजपा की तरफ से बहुत बहुत आभार एवं धन्यवाद। स्वास्थ्य के क्षेत्र में बेहतरीन सुविधाएँ देने की दृष्टि से दूरदर्शी सोच रखते हुए केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री ने कुछ वर्ष पूर्व ही सांसद मोबाइल स्वास्थ्य सेवा का शुभारंभ किया था। ये योजना कोरोना से पहले भी और कोरोना के दौरान भी लोगों को राहत पहुँचाने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है। इसके लिए भी केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री बधाई के पात्र हैं। HAMIRPUR जिला में स्वास्थ्य सेवाओं की आवश्यकता के अनुसार केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री ने oxygen cylinder, oxygen mask, oxygen regulator और ऑक्सीजन प्लांट उपलब्ध करवाया है। अनुराग ठाकुर द्वारा उपलब्ध करवाया गया ऑक्सीजन प्लांट HAMIRPUR पहुँच चुका है और बहुत जल्दी ही जरूरतमंद रोगियों को ऑक्सीजन की सप्लाई देना भी शुरू कर देगा। इसके लिए भी केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री को बहुत बहुत धन्यवाद एवं आभार। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं, संगठन हैं, सरकारें हैं जो कोरोना महामारी के दौरान लोगों को राहत पहुँचाने के लिए, उनका जीवन बचाने के लिए, कोरोना पीड़ितों की मदद करने के लिए आगे आए हैं, तत्परता से काम कर रहे हैं। और दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी है जो भाजपा को कोस कर हीरो बनना चाहती है, लेकिन वह अपने इस अभियान में कभी सफल नहीं हो पाएगी, क्योंकि जनता सच्चाई जानती है। कांग्रेस का चेहरा जनता में भली भांति पहले ही बेनकाब हो चुका है। कांग्रेस झूठ का सहारा लेके जनता को भ्रमित करने का प्रयास करती है, जिसका बहुत बड़ा उदाहरण है कि कांग्रेस ने पहले जिस वैक्सीनेशन का जी भर के विरोध किया, अब उसी वैक्सीनेशन की उपलब्धता पर भी वो सवाल उठा रही है, जबकि हकीकत तो ये है कि कांग्रेस पार्टी जो झूठ बोल रही है कि वैक्सीनेशन उपलब्ध नहीं है, वैक्सीनेशन हो रही है। विश्व का सबसे बड़ा वैक्सीनेशन अभियान भारत देश में चला हुआ है और प्रदेश में भी सभी युवाओं को और सभी लोगों को ये वैक्सीनेशन आसानी से उपलब्ध हो रही है।